Good morning to all of you. यहाँ पे हमने Mealy Machine Model का एक क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। आप क्वेश्चन पढ़ सकते हैं। Design a Mealy machine model with state diagram, state table for a circuit which produces output 1 when it detect sequence 101। हमें यहाँ पे सीक्वेंस डिटेक्ट करनी है 101 और output हमारा 1 तभी आएगा जब ये सीक्वेंस हमारी डिटेक्ट हो जाएगी। जब तक हमारी सीक्वेंस डिटेक्ट नहीं होगी इससे पहले हमारा output 0 आएगा। तो हम देख, देखेंगे कि किस तरीके से हम इस क्वेश्चन को डिजाइन कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम ए स्टेट ले लेंगे। हम स्टेट डायग्राम बना रहे हैं। जब कभी भी हम स्टेट डायग्राम बनाते हैं तो हम इसको हर स्टेट को सर्कल के फॉर्म में लेंगे। अब ए स्टेट के साथ हमारे पास input होंगे 0 एंड 1। जो भी हमारे पास input है 0 1, इसको हम गिवन सीक्वेंस से मैच कराएँगे और मैच हमेशा इनिशियल से ही कराएँगे। जैसे यहाँ पे एक वैल्यू है तो एक वैल्यू ही मैच कराएँगे, दो वैल्यू है तो दो वैल्यू मैच कराएँगे, तीन वैल्यू है तो तीन वैल्यू मैच कराएँगे और हमेशा स्टार्टिंग से ही मैच कराएँगे। तो ए स्टेट में अगर वैल्यू मैच करती है तो हम राइट टिक करते हैं, वैल्यू मैच नहीं करती है तो हम क्रॉस टिक करते हैं। तो जिस तरीके से 0 1 के साथ मैच नहीं हो रहा है तो क्रॉस टिक करेंगे, 1 मैच कर रहा है तो हम राइट टिक करेंगे। जब राइट टिक करते हैं तो ये दूसरी स्टेट चेंज करती है उस पर्टिकुलर input के लिए। तो ये 1 input के लिए राइट हो रहा है तो ये 1 input के लिए स्टेट चेंज करेगा, 0 के लिए स्टेट चेंज नहीं करेगा। इसका मतलब जब स्टेट नहीं चेंज करता है इसका मतलब वो उस input के लिए, तो किस input के लिए, 0 input के लिए वह उसी स्टेट पे रहेगा। यहाँ पे हम Mealy Machine Model डिजाइन कर रहे हैं। जैसे कि हमने क्वेश्चन में देखा था, हमने Mealy Machine Model बनाया है, तो उस टाइम पे हमेशा इनपुट्स के साथ ही हम output लिखते हैं। तो यहाँ पे इनपुट्स हैं 0 और 0 एंड 1, तो output आएगा 0, क्योंकि अभी हमारी सिर्फ एक वैल्यू ही डिटेक्ट हुई है। अब हम बी स्टेट में आते हैं। तो बी स्टेट में सबसे पहले हम लिखेंगे कि हम क्या रिसीव कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम 1 रिसीव कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम लिख लेंगे कि हमने यहाँ पे 1 रिसीव किया है बी स्टेट पे। लेकिन हर स्टेट के अपने input है 0 एंड 1, तो इसके हम input ले लेंगे 0 एंड 1। तो दोनों ही input के लिए 1 रिसीव कर रहा है। अगेन हमारा सेम प्रोसेस है कि जो भी गिवन सीक्वेंस है उससे हमें मैच कराना है और स्टार्टिंग से ही मैच कराना है। तो देखिए 1 0 1 0 मैच कर रहा है तो राइट टिक करेंगे, 1 1 मैच नहीं कर रहा है तो क्रॉस टिक करेंगे। जिस भी वैल्यू के लिए मैच करेगा उसके लिए एक नई स्टेट बना लेंगे। तो हम बी से सी स्टेट पे जाएँगे, जिस वैल्यू के लिए मैच कर रहा है तो ये 0 input के लिए मैच कर रहा है, output 0 आएगा क्योंकि अभी हमने दो वैल्यू ही डिटेक्ट करी है। 1 input के लिए मैच नहीं कर रहा था और हमें यहाँ पे बताना पड़ेगा कि वन बी के वन input के लिए किस स्टेट में जाएगा, तो फर्स्ट वैल्यू को क्रॉस कर देंगे, सेकंड को मैच कराएँगे तो सेकंड हमारा मैच कर रहा है वन वन। जब भी मैच करेगा तो हम चेक करेंगे कि किस स्टेट पे जाएगा। तो देखिए वन हमारा बी ही रिसीव, बी में ही रिसीव हो रहा था, हमने यहाँ पे रिसीविंग वैल्यू लिखी है। और या तो आप डायग्राम से भी चेक कर सकते हैं, ए से बी में आने में वन मिल रहा है, इसका मतलब बी रिसीव कर रहा है वन। तो बी की वन input के लिए ये बी स्टेट पे ही रहेगा। सी पे आते हैं, सी पे रिसीव कर रहा है जो भी टिक हुआ है, तो टिक हुआ है वन जीरो, इसका मतलब वन जीरो हमारा सी पे रिसीव हो रहा है। तो हम इसको दूसरे तरीके से ऐसा भी कह सकते हैं कि जो वैल्यू मैच करती है वो हमें उस स्टेट पे रिसीव करती है। तो अब सी के भी अपने input हैं जीरो एंड वन दोनों ही केस में। अब हम चेक करेंगे अगेन वन जीरो वन जो भी गिवन सीक्वेंस है, तो देखिए यहाँ पे वन जीरो जीरो दिख रहा है, यहाँ पे वन जीरो वन ये मैच नहीं कर रहा है, वन जीरो वन ये मैच कर रहा है, और साथ ही साथ अगर ये मैच कर रहा है इसका मतलब हमें output वन डिटेक्ट होना चाहिए। तो Mealy Machine में जैसे ही सीक्वेंस मैच करती है नई स्टेट नहीं मिलती है। तो हम चेक करेंगे कि ये वन input के लिए जिसमें कि ये सीक्वेंस को मैच कर रहा है किस स्टेट में जाएगा। तो इसके लिए फर्स्ट स्टेप होगी, जो भी पहली वैल्यू होगी उसको क्रॉस कर देंगे, बची हुई वैल्यू जीरो वन है या रेस्ट वैल्यू जीरो वन है, इसको हम चेक करेंगे कि क्या मैच कर रही है। जीरो वन मैच नहीं कर रही है क्योंकि यहाँ पे वन जीरो है। अगेन हम इसको क्रॉस कर देंगे। अब बच रहा है हमारे पास वन, वन मैच कराएँगे तो वन हमें कहाँ पे रिसीव हो रहा है, ये देखिए यहाँ पे हमने रिसीविंग वैल्यू लिखी हुई है, तो वन हमारा मैच हो रहा है बी स्टेट के लिए। तो सी में जब हम वन input देंगे तो ये बी स्टेट पे जाएगा, लेकिन output आएगा वन, क्योंकि ये वन input के लिए मैच कर रहा है और सीक्वेंस भी मैच कर रही है। हमारे क्वेश्चन में मेंशन है कि output तभी वन मिलेगा जब हमारा सीक्वेंस मैच करेगा, तो हमारा output मिलेगा वन। अब जीरो के लिए भी चेक करना है जो मैच नहीं कर रहा था, तो सेम स्टेप अप्लाई करेंगे, फर्स्ट को क्रॉस करेंगे, रेस्ट हमारे पास जीरो जीरो है, अगेन मैच कराएँगे, गिवन सीक्वेंस से मैच नहीं कर रहा है, रेस्ट को मैच कराएँगे, मैच नहीं कर रहा है। तो हम देख रहे हैं किसी भी तरीके से कोई भी वैल्यू मैच नहीं करा रही है। जब भी वैल्यू मैच नहीं करेगा तो वो उस पर्टिकुलर input के लिए इनिशियल स्टेट पे जाएगा। तो ये देखिए इनिशियल स्टेट हमारे पास यहाँ पे ए है, तो जीरो input के लिए इनिशियल स्टेट पे जाएगा और output देगा जीरो, क्योंकि यहाँ पे हमने वन पे सीक्वेंस मैच कराई थी इसलिए हमें output यहाँ पे मिल गया है। तो इस तरीके से हम स्टेट डायग्राम बनाएँगे। यहाँ पे हमें स्टेट दिख रही है ए बी सी, ये as a present state show होगी। जिस भी input के लिए स्टेट मिल रही है तो वो नेक्स्ट स्टेट के लिए शो होगी। यहाँ पे फर्स्ट वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है input, सेकेंड वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है output. अब इसके बाद हमारे क्वेश्चन में स्टेट डायग्राम और स्टेट टेबल बोला, तो स्टेट डायग्राम तो हमने बना लिया। स्टेट टेबल बनाने के लिए हमें इसी स्टेट डायग्राम को स्टेट टेबल में कन्वर्ट करना होगा। तो स्टेट डायग्राम देख लिया, state diagram whole circuit behaviour को शो करता है। स्टेट टेबल स्टेट डायग्राम के फंक्शन को शो करेगा, या हम बोल सकते हैं ये हमने Mealy Machine Model के लिए बनाया है तो Mealy Machine Model के लिए हमारा स्टेट शो कर रहा है। तो देखते हैं, हम प्रेजेंट स्टेट लेंगे, नेक्स्ट स्टेट लेंगे, इनपुट्स लेंगे x equal to zero, x equal to one. आप ये देख सकते हैं हम किस तरीके से टेबल डिजाइन कर रहे हैं। यहाँ पे जितनी भी स्टेट दिख रही हैं, हमें कितनी स्टेट दिख रही है, three state, A B C as a present state show होंगी स्टेट टेबल के लिए। और ये जो हमने input लिखा है जीरो और वन, इसको हमने यहाँ पे एक वेरिएबल दे दिया है एक्स। तो एक्स इक्वल टू जीरो पे ए की कंडीशन पे हम किस स्टेट पे जा रहे हैं, जीरो। अगर ए स्टेट पे जीरो input मिल रहा है तो हम ए स्टेट पे ही हैं। तो ये चीज हमें कि ए पे अगर जीरो input दिख रहा है तो ए स्टेट पे ही है। साथ ही साथ हम output लिख लेंगे क्योंकि output साथ में है, मिली मॉडल डिजाइन में हम output साथ में लिखते हैं। तो इसके साथ output हमें क्या दिख रहा है, जीरो। बी में हम जा रहे हैं ए की वन input के लिए, तो ए के वन input के लिए हम बी में जा रहे हैं, output दिख रहा है हमें जीरो। बी स्टेट पे आए, जीरो input के लिए सी पे जा रहे हैं, वन input के लिए बी पे ही हैं। तो यहाँ पे देखें बी में अगर जीरो मिलेगा तो हम सी में जा रहे हैं, output आ रहा है जीरो, और वन मिल रहा है तो हम बी पे ही हैं, output आ रहा है जीरो। सी स्टेट पे आए, वन input के लिए ये बी पे जा रहा है, वन input के लिए बी पे जा रहा है और output दे रहा है वन, और जीरो input के लिए ए पे जा रहा है और output दे रहा है जीरो। तो इस तरीके से हमारी स्टेट टेबल बन जाएगी। किसी भी स्टेट डायग्राम को स्टेट टेबल में कन्वर्ट कर सकते हैं, स्टेट टेबल को स्टेट डायग्राम में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम इस मिली मॉडल मशीन के क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। Thank you.